हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो बहुत सारे परीक्षार्थी, मैं तो कर रहा हूँ लाखों के से संख्या अधिक होगी और बहुत परेशान है क्योंकि रिजल्ट नहीं, नहीं देखे हैं, रिजल्ट हुई भी है कि नहीं, क्योंकि अनिश्चितताओं का दौर है जब से BSSC inter level का रिजल्ट आया है। और जो जो लोग कन्फर्म थे एकदम हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट उनके रिजल्ट नहीं हुए हैं। और ऐसे लोग भी हैं जिन्हें मतलब नब्बे के आसपास थे उनके भी रिजल्ट, और जो 120 वो सिर्फ उनको सिर्फ एक फॉर्मेलिटी पूरी करनी थी कि रिजल्ट देखना है, लेकिन उनके रिजल्ट गायब थे। तो कहीं ना कहीं है जो कि ये जो भी प्रोसेस हो, मैं ये नहीं कहता कि हंड्रेड परसेंट कभी मैंने नहीं कहा कि धांधली हुई ही है, लेकिन कुछ ना कुछ कहीं या तो टेक्निकल मिस्टेक भी हो सकता है। लेकिन ऐसा बहुत केसेज आ रहे हैं और सारे जो लोग पास किए वो ये कह रहे हैं कि ठीक से मिलाया नहीं होगा, अपने से 110 बोल रहा है, 115 बोल रहा है, इसीलिए उनका रिजल्ट नहीं आया। लेकिन ऐसा संभव नहीं है क्योंकि एक हो सकता है, दस हो सकते हैं, लेकिन पाँच सौ से हज़ार या संख्या है जो कि बड़ी भी हो रही है क्योंकि धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। और ऐसा नहीं कि जो 120 ला रहे हैं वो झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि उनके सारे जगह रिजल्टेड हैं, सिर्फ फाइनल कहीं नहीं हुए। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं है जो कि अंतर है जो कि इक्वलाइजेशन करने में ज़्यादा हो गया है, कहीं नब्बे और एक सौ बीस तीस नंबर का अगर फ़र्क है तो कहीं ना कहीं गड़बड़। और सबसे ज़्यादा जो मेन मुद्दा जो है B S S C inter level pre exam का रोल नंबर जाने के लिए क्या तरीका अपनाएं, विस्तार से जाने तो क्या तरीका, क्योंकि आप सोच रहे होंगे कि वेबसाइट पर है जो कि एडमिट कार्ड आएगा, उसका लिंक तो आप देख ही रहे हैं, वो पुराना लिंक है, उससे कोई फ़ायदा नहीं, और ना ही बी एस एस सी का कोई प्लान है कि आपको एडमिट कार्ड जानने के लिए वो लिंक को एक्टिव करे। तो करना क्या पड़ेगा, तो आपको आज B S S C office जाना पड़ेगा। तो क्या क्या प्रक्रिया अपनाएं, अगर आपके पास चालान नंबर है तो चालान नंबर ले जाएं जो होगा, और ज़्यादातर के पास ये भी नहीं होगा, अगर होगा तो ज़रूर ले जाएं, चालान के फ़ोटो को स्टेट करा लें, एक सादे पन्ने तो ज़रूर ले जाएं, और सादे पन्ने के साथ साथ आप कार्बन कॉपी भी ले जाएं। अगर वहाँ अगर पहले से लिखना क्या है तो सचिव B S S C Bihar Patna के नाम से लिखना, काउंटर पर आपको देना है। हालांकि वहाँ भी आपको क्या-क्या लिखना है ये बता दिया। और ये कह सकते हैं कि आपकी एडमिट कार्ड है जो कि भूल गई है और मुझे है जो कि रोल नंबर जानने का, आपको एडमिट कार्ड है जो कि कोई आप वहाँ पर ये भी प्रूफ हो जाएगा कि आपका एडमिट कार्ड भुला गया, क्योंकि आपको एडमिट कार्ड जो है वेरिफिकेशन में खोजेगा तो वहाँ भी शपथ पत्र, लेकिन आपको रोल नंबर जानना जब तो कृपया है जो कि रोल नंबर बताया जाए। तो आप काउंटर पर जाने से आपको है जो कि बताया जाएगा, क्योंकि काफ़ी है जो कि भीड़ भी रहेगी आज, क्योंकि बहुत हालांकि बहुत लोगों की जानकारी नहीं कि बहुत सारे लोग ऑनलाइन क्योंकि बहुत दूर दूर रहते हैं, तो ये नज़दीक वाले जो भी हैं पटना वो आज है जो कि जा सकते हैं। और काउंटर पर एक सादे पेन, एक दो पन्ना ज़रूर ले लें या कार्बन कॉपी ले लें, क्योंकि आपको रिसीविंग भी चाहिए, ऐसा नहीं कि आप दे दिए और हो गया। तो पेन, कागज़ और पिन अप जो भी ले जाना है वो गोंद ले जाएँ जो भी, और आईडी ज़रूर ले जाएँ। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आईडी ले ही नहीं जाए। आईडी तो एकदम हर, अगर आपके पास ना रजिस्ट्रेशन नंबर है ना चालान नंबर है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपको पता है। और ये पता होना चाहिए कि सीटिंग तो आप अनुमान लगा ही सकते हैं कि आठ तारीख को फर्स्ट सीटिंग सेकंड सीटिंग में, तो ये ज़रूर लिख दें और आईडी के साथ लगा दें कि ये आईडी जो है, और आईडी की फ़ोटो कॉपी लगा दे कि मैं यही आदमी हूँ, उसके आधार पर वो प्रूव करेगा कि नहीं आप ही आदमी हैं। और, और अगर दूर हैं तो क्या करें? सबसे बड़ी चीज़ है कि दूर हैं तो उनके लिए काफ़ी परेशानी का सबब है क्योंकि वो आ नहीं सकते। कोई गुजरात में है तो कोई त्रिवेंद्रम में है तो कोई चेन्नई में है तो कोई संभव ही नहीं। तो उनके लिए आप ये प्रोसेस अपना सकते हैं कि आप सिग्नेचर है जो कि आप कर दें और आवेदन जो है आप स्कैन करके जो कि बनाकर वहीं से भेज दें और जो नज़दीकी हैं पटना में वो जाकर ले जाएँगे और आईडी भी आपके आईडी का फ़ोटो स्टेट लगा दें। कम से कम आईडी का फ़ोटो स्टेट लगा दें, अगर ओरिजिनल आईडी नहीं देखता है तो कम से कम जो कि आपके सिग्नेचर भी सही रहेंगे और आईडी का फ़ोटो स्टेट का प्रयास करें, फिर काउंटर पर भिजवाएँ किसी को तो उम्मीद है कि कुछ ना कुछ सॉल्यूशन ज़रूर मिलेगा। तो मतलब आप कह सकते हैं ओरिजिनल साइन नहीं है तो कम से कम जो है ईमेल से आप कर दें और वो उतना चेक नहीं करेगा कि ब्लैक ब्लैक में हो सकता है कन्फ्यूज़न भी हो कि आप हैं कि कौन है, तो आप उसको ईमेल से जो कि भेज दें और पटना के जो नज़दीक है उनको बीएसएससी काउंटर पर भेजें और आईडी जो है, क्योंकि आईडी भी आपकी पास ओरिजिनल होगी, आप फ़ोटो स्टेट लगा कर दे दें तो फिर है जो कि आपको रोल नंबर में जानने में सुविधा होगी। और क्या लिखना है, मान लीजिए कि आप क्योंकि सिर्फ साइन सिग्नेचर चाहिए तो वहाँ काउंटर पर जाएंगे तो बता देंगे, जनरली यही लिखना है उस सचिव के नाम से विषय है कि रोल नंबर जानने के लिए। और उसके बाद जो कि आप, क्योंकि रिजल्ट के लिए आप नहीं कह सकते कि मुझे रिजल्ट बताइए हुआ कि ये तो वेबसाइट पर ही जारी है, आपको रोल नंबर जानना है, रजिस्ट्रेशन नंबर अगर जानकारी तो आवेदन में लिखना नहीं है तो सीधे लिखना है कि मेरा एडमिट कार्ड खो गया है, मैं प्री का रिजल्ट है जो कि नहीं देख पाया हूँ, इसीलिए मुझे रोल नंबर बताने की कृपा करें, तो वो आप काउंटर पर जमा कर दें। और जो भी प्रोसेस होगा, खासकर वहाँ जाएंगे बीएसएससी ऑफिस जो भी जाएंगे, अगर खुद नहीं जा पाते तो किसी संबंधी को भेज दें या किसी जान पहचान परिचित को भेज दें, तो यही एक उपाय है। और दो तीन दिनों से जब से रिजल्ट आए तब से मुझे लोग कह रहे हैं कि क्या किया जाए, कोई कहीं तो कोई उपाय हो, लेकिन अगर उपाय रहती तो अब तक सारे लोगों को पता चल। बस यही उपाय है कि आपको बीएसएससी ऑफिस कार्यालय है जो कि आपको जाना पड़ेगा। और जहाँ तक बात है BSSC inter level mains की, तो आप जान रहे हैं कि अप्रैल में है जो कि इसकी परीक्षा होगी। और ये जो सौ नंबर की हिंदी है और डेढ़ सौ, ये अनुमान है, हो सकता है पैटर्न चेंज करके, क्योंकि पहली बार इंटर, लेकिन जो ट्रेंड रहा है चाहे B P S C S S C की हो या बी एस एस सी का मेंस में आपको इसलिए क्योंकि हिंदी राज्य है इसलिए सौ नंबर का हिंदी पास करना ज़रूरी है, तभी आपकी नौकरी फाइनली हो पाएगी। तो हिंदी तो रहेगी और डेढ़ सौ नंबर की उम्मीद है कि आपको मेरिट जो बनेगी उस, उसी तरह के आपको डेढ़ सौ नंबर के जो कि प्रश्न रहेंगे, वन फोर्थ नेगेटिव रहेगी और छः सौ नंबर के एक प्रश्न जो कि चार नंबर के रहेंगे। और एक सप्ताह के अंदर है जो कि आपको लगभग उम्मीद है कि आपको मेंस का विज्ञापन, मेंस का फॉर्म फिर से भरा जाएगा। और बहुत सारे लोग जो कैटेगरी चेंज करने की बात कर रहे हैं तो तो देखना पड़ेगा कैटेगरी चेंज करने दिया जाता है या नहीं दिया जाता है। बहुत सारे लोगों की गलती भी भरा गया, क्या वो जो पोस्ट प्रेफरेंस जो चुने गया था उसको भी चेंज कर सकते हैं, तो ये विज्ञापन आने के बाद ही पूरी तरह क्लियर होगा।
तो ये परेशानी है लोगों की, क्योंकि बहुत सारे लोग एडमिट कार्ड नहीं देखे, बहुत सारे लोग टेंशन में कि आखिर हुआ क्या कि एक सौ दस एक ही रूम में रहते हैं और किसी का नब्बे पर हुआ सिलेक्शन और उसी रूम में है जो कि सेम कैटेगरी में सेम सीटिंग में एक सौ पंद्रह पर भी नहीं हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो कि क्लियरिफिकेशन है जो कि बीएसएससी को करना चाहिए और पूरी तरह जो प्रक्रिया है वो कहीं ना कहीं है जो कि एकदम बंद है, ना तो आंसर की जारी की गई, ना तो रियल ये कट ऑफ बताया जा रहा है और मतलब पूरी तरह बंद तरह की प्रक्रिया पूरी हुई है और और शंकाएँ जो कि काफ़ी बढ़ती जा रही है खासकर अभ्यर्थियों में कि ऐसा कैसे हो सकता है कि एक ही सीटिंग में और इतने अंतर। और जो पास किए हैं बस उनकी राय यही है कि वो लोग है जो कि झूठ बोल रहे हैं और उनको ठीक से मिलाया नहीं, क्वेश्चन दिया नहीं तो कैसे मिला लिए। तो आखिर एक आदमी, दो आदमी के साथ, दस आदमी के साथ, लेकिन अगर ये संख्या है जो कि अगर दस हज़ार, पंद्रह हज़ार पर पहुँच जाए तो कहीं ना कहीं जो कि रिजल्ट को सोचना पड़ेगा। और कौन सी प्रक्रिया अपनाई गई है वो तकनीक का तो लिख दिया है उन्होंने, पहले ही क्लियरिफिकेशन कर दिया कि ये तकनीक, लेकिन तकनीक में इतनी अंतर तो आज तक मैंने कभी नहीं देखी, चाहे रेलवे की हो चाहे अंतर आती है, लेकिन उसका अंतर एक ही सीटिंग वाले को नहीं पड़ता है। देखना है कि अब आगे क्या करती है बीएसएससी और छात्र क्या करते हैं। तो आप एडमिट कार्ड के लिए जो तरीका बताया है वो आप उसको अपनाएं और कोई चारा नहीं है। बहुत सारे लोग सोच रहे हैं दूसरे ऑप्शन भी तो नहीं, दूसरा ऑप्शन कोई नहीं है और ना ही बीएसएससी अभी तक कुछ दिया है, तो आपको जाना ही पड़ेगा या किसी संबंधी को भेजना पड़ेगा। एक आवेदन चालान पत्र अगर है तो, नहीं भी है तो आपको टेंशन नहीं लेना, रजिस्ट्रेशन नंबर भी नहीं पता फिर भी टेंशन, लेकिन आपको पहुँचना पड़ेगा या पहुँचाना पड़ेगा किसी को, और कोई दूसरा उपाय नहीं है आपके रोल नंबर जानने के लिए अभी तक। अब आगे क्या करती है बीएसएससी तो देखना होगा। तो आपको अपडेट कैसा लगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।